Hello student, study with Majid sir में आपका स्वागत है। आज हम बच्चों के लिए यानी कक्षा टू के लिए JCERT बुक का एक चैप्टर है जिसका नाम है THREE HOUSES, वो हम पढ़ाने जा रहे हैं। तो जो जो बच्चे JCERT की बुक से पढ़ रहे हैं वो ध्यान देंगे। दूसरी कक्षा का है Class -2। इसका चैप्टर का नाम है THREE HOUSES, जिसका मतलब होता है तीन घर। इसका मतलब होता है तीन घर, ठीक है। अब इस कहानी में क्या आता है, हम कहानी पढ़ते जा रहे हैं उसका और समझाते भी जाएँगे, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। इसमें लिखा हुआ है पहले, Heena, Gudiya and Pinku are three friend. इसका मतलब होता है हीना, गुड़िया और पिंकू तीन दोस्त हैं। कौन-कौन है तीन दोस्त? हीना, गुड़िया और Pinku. Heena had built a straw house. Heena ने पुआल से घर बनाया था। हीना ने किससे बनाया था? पुआल से। Gudiya had built a stick, और गुड़िया ने स्टिक हाउस बनाया, स्टिक से यानी बांस, बम्बू से घर बनाया। Pinku had built a brick house. Pinku ने ईंटे से घर बनाया था। तो हीना ने घर किससे बनाया था? पुआल से। गुड़िया ने घर किससे बनाया था? लकड़ी से यानी स्टिक से, बम्बू से, बांस से। और पिंकू ने किससे बनाया था घर? ईंट से, ब्रिक यानी ईंट। ठीक है, आगे पढ़ते हैं फिर क्या लिखा हुआ है। A bear was living nearby. इसका मतलब होता है एक भालू नज़दीक में ही रहता था, आसपास में। वन डे, एक दिन, he was hungry and went in search of food. एक दिन वो भूखा था और खाने के तलाश में निकला। He knocked at Hina's house. He knocked, knocked का मतलब होता है दस्तक देना। जैसे हम लोग किसी के घर जाते हैं ना तो बेल बजाते हैं या बाहर से ठक ठक करते हैं, कुछ बजाते हैं ताकि अंदर वालों को मालूम हो जाए कि हम आए हुए हैं। तो ही नॉक्ड, उसको नॉक्ड बोलते हैं। He knocked at Hina's house. वो हीना के घर में दस्तक देता है, दिया। एंड ग्राउलेट, एंड ग्रोलेट, ग्रोलेट का मतलब भुनभुनाना या भालू जो आवाज़ करता है उसको बोलते हैं ग्रोलेट, गुर्राया। Heena did not open the door. Heena ने दरवाज़ा नहीं खोला। ओपन मतलब खोलना, डोर मतलब दरवाज़ा। हीना ने दरवाज़ा नहीं खोला।
The bear got angry, भालू गुस्सा हो गया। एंग्री का मतलब क्या था? गुस्सा। भालू गुस्सा हो गया। He blew away the straw house easily, वो आसानी से घर को उड़ा दिया, यानी फूंक के घर को क्या किया? उड़ा दिया। वो घर किससे बना हुआ था? पुआल से। तो भालू ने गुस्से में फूंक कर घर को उड़ा दिया आसानी से, इजली यानी आसानी से। Heena ran to Gudiya's house, Heena क्या किए? अपने दोस्त गुड़िया के घर दौड़ के भाग गई। The bear followed हर, यानी भालू ने उसका फॉलो किया, यानी उसके पीछे पीछे गया। जैसे गुड़िया भाग के गई, हीना भाग के गई गुड़िया घर, तो भालू भी भाग के चल गया गुड़िया घर, उसके पीछे पीछे। He knocked at Gudiya's house, वो जाके गुड़िया के घर में अब नॉक करने लगा, दस्तक देने लगा, खटखटाने लगा। एंड ग्रोलेड, और फिर गुर्राने लगा, भुनभुनाने लगा। ठीक, फिर आगे क्या होता है? Gudiya did not open the door, Gudiya दरवाज़ा नहीं खोली। हीना भी नहीं खोली थी, गुड़िया भी दरवाज़ा नहीं खोली, क्योंकि वो भालू था, भालू खा जाता है, भालू जानवर है ना, तो डर से क्या की गुड़िया ने भी दरवाज़ा नहीं खोला। The bear was angry, भालू फिर गुस्सा हो गया। It blew away the stick house too, तो गुस्सा से उन्हें फूंक के स्टिक यानी बम्बू से बना हुआ घर को भी उड़ा दिया। भालू ने फूंक के बम्बू के घर को यानी बांस से बने हुए घर को भी उड़ा दिया। Heena and Gudiya ran to Pinku's house, Heena और गुड़िया दौड़ के पिंकू के घर चली गई। हीना और गुड़िया क्या किया? दौड़ के पिंकू के घर चली गई दोनों, हीना और गुड़िया, क्योंकि हीना का घर भी उड़ा दिया, गुड़िया का घर भी उड़ा दिया, अब एक घर बचा था पिंकू का। दोनों जान बचाने के लिए पिंकू के घर भाग गई। The bear also followed them, यानी भालू भी उसका पीछा किया, उसके पीछे गए। He knocked at Pinku's house, वो पिंकू का घर में फिर ठकठकाता है, खटखटाता है, दस्तक देता है। किसके घर में? अब पिंकू के घर में, क्योंकि अब तीनों बच्चे किसके घर में हैं? पिंकू के घर में। पिंकू अपने घर में पहले से था, अब गुड़िया हीना भाग के चली गई। आगे क्या होता देखते हैं। The house was built with bricks and concrete, वो जो घर था वो ईंट से बना हुआ था, सीमेंट से बना हुआ था, तो मजबूत घर था।
Pinku did not open the door. Pinku ने भी दरवाज़ा नहीं खोला। The bear growled and blew hard but he could not blow away the brick house. भालू ने गुर्राया, भुनभुनाया और बहुत ज़ोर ज़ोर से फूंक मारा, लेकिन वह घर को उड़ा नहीं पाया क्योंकि वह घर ईंट का था, मजबूत घर था, ब्रिक हाउस था, तो इसे उड़ा नहीं पाया। ये देखिए है ना, तीनों बच्चे देखिए खिड़की से देख रहे हैं, भालू बाहर खड़ा हुआ है, उसको देख रहा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। The bear got tired, tired मतलब वह थक जाना, and peeped through the window. और पिप्ड का मतलब होता है, ये पिप्ड का मतलब होता है झांकना, जैसे खिड़की से देखते हैं ना तो झांकना बोलते थे, झांकना, पिप्ड मतलब झांका, यानी इसका हुआ द बेयर गॉट टायर्ड यानी भालू थक गया, and peeped through the window और खिड़की से झांकने लगा, खिड़की से झांकने लगा। The three friends were happy to be in a strong house. तीनों दोस्त खुश थे क्योंकि वो एक स्ट्रॉन्ग यानी मजबूत घर में था, इसलिए तीनों अब खुश थे कि भालू कितनों फूक मारो घर उड़ने वाला नहीं है। They were not afraid anymore, उसे अब डर किसी का नहीं था। ठीक है, तो बच्चों ये कहानी ख़त्म हो गई। इस कहानी का नाम था थ्री फ्रेंड। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करें। इसमें कुछ न्यू वर्ड्स दिए हैं जिसका मीनिंग हमें बता देता हूँ। इसमें स्ट्रो, स्ट्रो का मीनिंग होता है, स्ट्रो का मीनिंग होता है बांस या बम्बू। ग्रोल्ड मतलब वही भुनभुनाना, गुर्राना। ब्रिक का मतलब होता है ईंट। ब्लीव का मतलब उड़ा देना। पीप का मतलब होता है झांकना। नॉक का मतलब होता है दस्तक देना। और फॉलो का मतलब होता है पीछा करना, अनुसरण करना, मतलब जैसे वो किया वैसे हम करें तो हम बोलते हैं फॉलो किए। ठीक है, ठीक है, thank you. मिलते हैं जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।